किसान के खेत में आ रहे हैं और किसान भाइयों के लिए भाई एक तो ये स्प्रे की मशीन ले रहे हैं अपने मनु चहल साहब। इस कुछ जानकारी लेवा भाई इसमें कितना मतलब फ़ायदा है, कितने इसमें लीटर पानी डाला है और इस अब तेल की एवरेज कितनी आवा है भाई तेल से चला भाई, पेट्रोल से, शायद पेट्रोल से पूछांगे तो लेवाएँगे भाई किसान से जानकारी। हमारे साथ भाई मनु चहल और इसके बारे में पहले तो भाई किसान न्यूज़ चैनल में आपका भाई स्वागत है।
धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं किसान न्यूज़ चैनल की तरफ से सभी दर्शकों को राम राम कहना चाहूँगा और किसान न्यूज़ चैनल को भी बधाइयाँ देना चाहूँगा कि आपने एक अच्छा प्लेटफॉर्म तैयार किया है जो अपने किसानों की आवाज़ें आगे स्टेज पर रख सकें और एक दूसरे की जो नई टेक्निक है टाइम टाइम पे आती रहती हैं। कोई किसान कैसा भी अपना तजुर्बा है वो अपना शेयर करे ताकि दूसरा किसान उसका फ़ायदा उठा सके। इसके लिए मैं बहुत ही आभारी हूँ और धन्यवाद है कि किसान न्यूज़ जो चैनल है जो अपने किसानों की आवाज़ें रख रहा है।
तो मनु इस जो pump है अपना, इसमें कितने लीटर पानी आ जाए?
हाँ हाँ। ये देखो जी, ये मैंने लिया था, इसको छः साल होगी।
अच्छा छः साल हो गए।
छः साल होगी, उस टाइम पे इसके ऊपर सब्सिडी आई थी, लेकिन कागज़ कार्रवाई पूरी ना होने की वजह से मेरे को सब्सिडी नहीं मिली। उस टाइम पे बहुत महंगा आया था, चौबीस हज़ार रुपये का एसपी का है ये pump.
अच्छा जी।
ठीक है, लेकिन मेरे को लग रहा है कि सब्सिडी वाला ये कोई सिस्टम जचता नहीं है, क्योंकि ये उस टाइम पे चौबीस हज़ार का आया था, अभी ये ग्यारह हज़ार का आ रहा है। उस टाइम पे चालीस परसेंट सब्सिडी थी, फिर भी ये महंगा पड़ता था। अब ग्यारह हज़ार का इससे बढ़िया pump आ रहा है अभी भी। ठीक है, और आप देखो, मैं कंपनी का तो कुछ नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन ज़रूर मैं आपको रेफरेंस दूंगा कि राजा स्प्रेयर pump है पंजाब से, जो अपने हिसार एच यू मेला लगता है तो उसमें आता है वो, तो उसका बहुत बढ़िया pump है, उसका प्रेशर भी अच्छा है। इसका, इसके अंदर मेरे को पाँच साल में दिक्कत तो आई है एक, इसका प्लंजर था जो वो लीकेज होने लगी थी इसके अंदर, और मैं उसी से उससे पूछा मैंने फ़ोन करके, तो उन्होंने बोला कि हम ठीक कर देंगे।
ठीक ठीक।
वैसे तो करते नहीं है वो, वो नया ही देते हैं, लेकिन स्पेशल उन्होंने किया इसको ठीक और बहुत अच्छा काम कर रहा है अभी ये।
तो कितने मिनट में या मतलब खाली हो जी है टंकी?
देखो जी, इसमें ये गन है, ये फोगर है, इसमें तीन लगे हुए हैं फोग, ये बिल्कुल धुआं बना देता है स्प्रे का, और इतना बढ़िया स्प्रे करता है।
ठीक ठीक।
देखो किसान का मेहनत भी बचती है, स्प्रे भी बचता है, और पौधे का नीचे से ऊपर तक दोनों साइड में स्प्रे हो जाता है। आज तक जितने भी स्प्रेयर आए हैं जो देखे अपन ट्रैक्टर से भी करते हैं तो वो पूरा नहीं लग पाता, ये बिल्कुल समान तरीके से करता है और दवाई भी बचाता है और मेहनत भी बचाता है और रिजल्ट भी अच्छे आते हैं इसके। दूसरी गन है ये यहाँ पे रखी आपको दिखाता हूँ, जो ट्रैक्टर में भी यूज़ होती है। ये है, ये, ये लंबा लगाता है, तीस पैंतीस फुट तक इससे चला जाता है प्रेशर। ठीक है, जो छोटे पौधे होते हैं उसको, उसके अंदर अच्छा रिजल्ट है इसका, ये भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसको ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा क्योंकि इसके अंदर अच्छा है, मतलब फोग बना देता है, पत्ते के नीचे और ऊपर दोनों तरफ से इसका स्प्रे हो जाता है।
तो इसकी तेल की एवरेज कितनी है? किला की पर, पर एकड़ की एकड़ की बता दो।
तेल के हाँ हाँ मैं पहले टंकी के हिसाब से बोलूँगा, अगर वो गन लगाते हैं तो ये तीन मिनट से पहले खाली कर देता टैंक को।
कुल तीन मिनट में।
कुल तीन मिनट में तीस फुट का लगा लो, एक डबड़ी साइड में हो गया, एक साइड में जाना और आना ख़त्म हो जाती है।
ठीक।
और इसका पैसे के हिसाब से लगाएं तो पाँच रुपये का मैक्सिमम है, पाँच से कम ही कम खर्चा आता है एक टंकी का टंकी का।
एक एकड़ का टंकी का। तो किला में पाँच पड़ गई चार पड़ा है।
चार टंकी में बिल्कुल मतलब पत्तों के अंदर इतना अच्छा हो जाता है स्प्रे कि टपकने लग जाते हैं बिल्कुल।
बीस पच्चीस रुपये खर्चा है।
हाँ मुश्किल से, उससे कम ही कम है।
और टाइम पहली बात तो किसान का टाइम बच जे है।
टाइम बच जाता है, स्प्रे दवाइयाँ आज कितनी महंगी दवाइयाँ आ रही है देखो, बड़े टैंकर में डालते हैं, कुछ तो उसके अंदर ही रह जाती है, कुछ पाइप इतनी लंबी होती है कि कुछ ही हिस्से में तो दवाई लगती है, कुछ ही में पानी ही लगता है।
चार आदमी भी चाहिए उसने खींचने वाले।
हाँ चार आदमी खींचने के लिए। इसके अंदर क्या है देखो, ये स्टैंड ले लिया, इसके ऊपर पानी डाला, बस इसको पानी साथ नज़दीक हो पानी तो बहुत जल्दी हो जाता है, ट्रैक्टर से जल्दी कर देगा ये स्प्रे, क्योंकि इसमें पाइप नहीं खींचनी है बंदे को, एक बंदा ही है, अगर दो बंदे काम कर रहे हैं तो बारी बारी से कर सकते हैं, तो ट्रैक्टर से ज़्यादा आसानी से कर सकते हैं और अच्छे रिजल्ट है, और दवाई भी बचेगी, पैसा भी बचेगा किसान का।
इसकी कुछ फ़ंक्शन के बारे में।
फंक्शन ये रेसिंग का है, यहाँ से स्टॉप होता है, पेट्रोल की, ये पेट्रोल की है जी, ये फोर स्ट्रोक इंजन है, मैं बताना भूल गया आपको, ये फोर स्ट्रोक इंजन है, इसकी मेंटेनेंस जीरो है बिल्कुल।
पेट्रोल की हो गया था। अच्छा अच्छा।
आपको बस इसका मोबिल टाइम टाइम पे चेक करना रहता है, होना है, और थोड़ा सा ग्रीस होता है जो इसके पिस्टल जो चलता है उसके अंदर वो संभाल रखो। दूसरी चीज़, महीने में एक बार या दो बार इसको आप चलाओगे तो, क्योंकि ये चलती चीज़ रहती है ना, तो इसके अंदर वो प्रॉब्लम नहीं आती।
कार्बन को नहीं आवा मतलब।
हाँ, कार्बन वगैरह जो भी हो उसमें नहीं आता। तीसरी चीज़ है देखो जी, पानी इसके अंदर साफ़ होना चाहिए। जो पानी डालते हैं, जाली है, ये प्रॉपर मेंटेन रखें, देखें इसके अंदर कोई मिट्टी या फिर कोई कचरा ना जाए।
तो
बाकी दवाई करते हैं, कई दवाइयाँ आती हैं जो इसके अंदर पड़ी रहे तो पड़ी रहने से वो रिएक्शन करती है और अपना मेटल जो अंदर का ख़राब हो जाता है, इसलिए इसको साफ़ कर दे। एक बार सफरा किया, दो बार पानी निकाल दें, उसको साफ़ हो जाएगा बिल्कुल। कोई टाइम नहीं लगता, पाँच दस मिनट लगती है। थोड़ा सा किसान हरकत कर जाते हैं, उसकी वजह से फिर मशीन ख़राब हो जाती है।
इस टंकी से आप कितने एकड़ में खेती कर रहे हो?
इस टंकी से मेरे पास अभी मैं बारह एकड़ की खेती कर रहा हूँ।
ठीक।
पिछली साल मैंने पच्चीस एकड़ की खेती की थी जिस इसी एक टंकी के साथ, और दस एकड़ के अंदर मैंने नरमा लगाया था।
इस एक टंकी के साथ?
तो इसी से मैंने किया है, मैंने सुबह से लेकर दोपहर तक आठ एकड़ मैंने इसके अंदर ग्वार लगाया था, स्प्रे करके घर पे आ गया था मैं, सुबह से दोपहर तक आठ एकड़ में ग्वार के अंदर स्प्रे करके आ गया था।
आठ एकड़।
इसी से कर रहा हूँ मैं, छः साल हो गई, मेरे को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इससे, और लेबर भी बच रही है, पैसा भी बच रहा है। देखो थोड़ा सा हैवी लगता है लेकिन आदत पड़ जाती है, बीस पच्चीस किलो इसके अंदर टोटल वज़न हो जाता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है किसान इतना ज़ोर से पाइप को खींचते हैं उसमें ज़्यादा मेहनत है, मैं लगता है मतलब इसके अंदर कम मेहनत है।
अगर उसके अंदर चार बंदे लग रहे हैं, इसके अंदर दो बंदे भी काम करेंगे तो आराम से उससे आसानी से कर पाएँगे और रिजल्ट भी अच्छे आएँगे। हरियाणा में देखो जी, मैंने तो ये बरवाड़ा से मंगाई थी, एक पेस्टिसाइड कंपनी हाँ जो शॉप है उससे मंगाई थी, उन्होंने बाहर से मंगाई है, एसपी कंपनी की थी ये।
अच्छा अच्छा।
हाँ लेकिन कोई अभी काफ़ी कंपनियाँ आ गई हैं, वो आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो, टोहाना से भी ले सकते हो, अभी बरवाड़ा में भी कई शॉप के पास मिल जाएँगे आपको।
ठीक ठीक।
हाँ लेकिन क्वालिटी वाइज मैं एडवाइज करूँगा आपको कि राजा स्प्रे ही ले, क्योंकि मैंने वो देखा है, यूज़ करके देखा है उसका।
पंजाब में ये?
पंजाब में है लेकिन वो ऑनलाइन भेज देते हैं उनकी डीलरशिप।
और चलाएगा और बता दे हमने भाई ये किसान भाई दिखा दे भाई किस तरह से चल रहा है और कुकर बंद हुआ है।
हाँ ये इस साइड आओ, देखो मैं बता, इसके दिखाता हूँ। ये इसका देखो जी, ये चौक है।
अच्छा अच्छा।
जब कई दिनों में जैसे चलाते हैं डांटने के बाद, इसको चौक को ऊपर उठाओ ऐसे, और यहाँ पे नीचे ये है देखो, इसको दबाना होता है ताकि ये ऑयल है ये सर्कुलेट कर जाए।
ठीक ठीक। यो रबड़ रबड़ सा रहा है हाँ।
हाँ रबड़ से, रबड़ से इसको ऐसे दबाते हैं, ये ऑयल एक दो बार में ऊपर चला जाता है।
ठीक ठीक।
उसके बाद ये रस्सी है, इसको यहाँ से खींचना बस, बस बस ये स्टार्ट हो जाती है। ये रेसिंग है इसकी, तो रेस करेंगे तो ये चलेगी ऐसे, यहाँ से ये बंद हो जाएगी। इसको नीचे करना होता है स्टार्ट करके।
और मोबिल माबिल भाई
एक चीज़ बताना भूल गया, जैसे अब स्टार्ट था ना, इसको नीचे करना होता है क्योंकि ये चौक लगा रह गया था, ये चौक लग गया, इसको नीचे करो। अब ये चौक नहीं है,
ठीक ठीक।
ये यहाँ से प्रेशर नॉब होती है, प्रेशर को लो प्रेशर करना है, थोड़ा सा लूज करना तो यहाँ से ऐसे लूज कर सकते हैं, ज़्यादा करना तो प्रेशर इसको टाइट कर दो थोड़ा सा, तो ये प्रेशर बढ़ जाएगा इसका। और इस साइड से देखो ये पिस्टन चलते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीस लगाना होता है, लुब्रिकेंट लगाते रहो इसके अंदर, यहाँ से खुल जाता है। इसके अंदर ये लगा रखा है ग्रीस, इसके ग्रीस डालो और इसको बंद कर दो। और इसमें कोई लंबी चौड़ी ज़्यादा कोई ऐसी मेंटेनेंस नहीं है। और यहाँ पे इंजन ऑयल है, मोबिल डलेगा यहाँ पे, इसका चेक करते रहना चाहिए बार बार। अभी बंद कर देता हूँ एक बार। यहाँ पे ये मोबिल है देखो, ये फुल रखो मोबिल को इसको, हाँ बस।
फुल रखना पड़ेगा।
हम्म।
और यो पानी जो निकालने के लिए अच्छा अच्छा।
ये अगर साफ़ करना है टैंकर को स्प्रे कर दिए तो यहाँ से खोल के इसको साफ़ कर सकते हैं टंकी को। बहुत ही आसान, कोई ज़्यादा इसमें लंबी चौड़ी वो नहीं है कि सीखने के लिए क्या है, आसान ही नोब है सारे कुछ, आराम से।
इसकी इंजन की मेंटेनेंस बहुत कम होगी।
बहुत ही है, क्योंकि फोर स्ट्रोक इंजन है, फोर स्ट्रोक के अंदर अभी तक मैंने इसको सर्विस वगैरह कुछ नहीं करवाई, बस अपने आप ही ऑयल चेंज कर लेता हूँ और इसके अंदर ये डाल दिया बस। छः साल होगी जी, मेरे को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ओके जी ओके धन्यवाद।
हाँ ये थोड़ा सा होंडा का जी एस टी, ये महंगा इंजन है होंडा का। अब मार्केट में है दस ग्यारह हज़ार रुपये में फोर स्ट्रोक इंजन में सेम क्वालिटी के मिल जाएंगे किसान पेट्रोल में।
पेट्रोल में पेट्रोल।
फोर स्ट्रोक में ही ले किसान, क्योंकि फोर स्ट्रोक के अंदर मेंटेनेंस कम है, है ही नहीं, ना के बराबर है। और पेट्रोल की खपत भी बहुत कम है इसमें फोर स्ट्रोक में। टू स्ट्रोक में किसान भाई कई बार होता है कि मोबिल डालना भूल गए या कुछ हो गया, उसमें प्रॉब्लम आती है।
यार टंकी में एक लीटर तेल आना हुआ शायद।
इसमें पाँच सौ छः सौ एम एल आता है सिर्फ।
बस बस अच्छा अच्छा।
हाँ हाँ, छोटी बोतल रखो, बाकी ज़्यादा इतनी दिक्कत नहीं है। आराम से चार पाँच किलो में दोपहर तक आप स्प्रे कर सकते हो, उसके बाद रेस्ट करके शाम को फिर कर सकते हो जैसे।
स्टैंड भी इसके साथ में।
हाँ ये स्टैंड ताकि क्योंकि वेट इसमें बहुत ज़्यादा हो जाता है तो किसानों को कोई कमर में झटका लग गया या कोई प्रॉब्लम आ गई, उससे बचाता है। ये थोड़ा सा ऊपर इसको फिल करके ऊपर रखो और आराम से उठा के चल ले, इसलिए स्टैंड है जी। ये एक मतलब कैरी करना बहुत आसान है, अपने साथ ले लेके जा सकता है, हल्का पाइपों का है लेकिन मजबूत भी है, ये फोल्ड हो जाता है।
ओके जी, ओके, धन्यवाद जी।
हाँ ओके,
ले भाई वो प्रेशर देख ले भाई, इसका ज़बरदस्त प्रेशर है। और बाकी भाई किसान ना ज़्यादा दिक्कत वाली बात तो मैंने लगती को नहीं, बिल्कुल प्रेशर ज़बरदस्त है इसका, दिखण लग रहा भाई जमा धुआंधार ठहर के जमा भाई प्रेशर है। और जब और भाई जब आप इसकी जो राय दी है अजय अच्छी लगे तो इसको वीडियो को शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद चहल साहब।
राम राम जी।
ओके।